Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। महिलाओं की दाईं हथेली में खुजली होने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आज के दौर में यदि हम हथेली में खुजली एवं इससे मिलने वाले लाभ की बात करें तो आज की युवा पीढ़ी सिर्फ इसे एक अंधविश्वासी मानती है। परंतु यदि हम बात करें शास्त्रों की, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो इस शास्त्र के अनुसार मनुष्य का शरीर अत्यंत संवेदनशील माना जाता है और यह हमें भविष्य में होने वाली प्रत्येक शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत भी कराता है। यदि हम अपने मन को केंद्रित एवं संयमित रखें तो जीवन में घटने वाली प्रत्येक शुभ या अशुभ घटनाओं का आभास आपके अंग आपको जरूर कराते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में महिलाओं और पुरुषों की हथेली में होने वाली खुजली का अलग-अलग मतलब भी बतलाया गया है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार हथेली में खुजली आना या होना हथेली के माध्यम से चलती अंदरूनी ऊर्जा का एक संकेत माना जाता है, जो कि होने वाली भविष्य में शुभ या अशुभ घटनाओं का इशारा माना जा सकता है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को महिलाओं की हथेली में होने वाली खुजली का मतलब बताऊंगी। तो आइए जानते हैं कि यदि किसी महिला की हथेली में खुजली हो तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला की दाहिनी हथेली में खुजली होती है तो यह शुभ नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि दाहिनी हथेली में खुजली होना पैसे या धन के जाने का संकेत माना गया है। महिलाओं की दाईं हथेली में खुजली होना धन अथवा पैसे के नुकसान की तरफ भी इशारा माना गया है। महिलाओं की दाईं हथेली में खुजली होना इस बात का सूचक होता है कि आपका धन अथवा पैसा किसी न किसी माध्यम से खर्च अवश्य होगा। दोस्तों, यदि किसी भी महिला की दाहिनी हथेली में लगातार खुजली हो तो इस धनहानि की ऊर्जा को कम करने के लिए आप अपनी हथेली को ऊर्जा की सुचालक वस्तु यानी कि किसी धातु के समान से अवश्य खुजलाएं, ताकि नकारात्मक ऊर्जा स्थानांतरित हो सके और आपको कम से कम खर्च का सामना करना पड़े।
दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य की हथेली में खुजली होने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, विज्ञान के अनुसार मनुष्य की हथेली में खुजली होना ड्राई स्किन यानी कि सूखी त्वचा अथवा किसी भी प्रकार की एलर्जी के कारण हो सकता है। यदि आपकी हथेली में बार-बार या लगातार खुजली हो रही हो तो आप किसी कुशल चिकित्सक से परामर्श अवश्य लें। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। विज्ञान की माने तो हथेली में खुजली का होना ड्राई स्किन यानी कि सूखी त्वचा अथवा किसी भी प्रकार की एलर्जी के कारण होता है। परंतु यदि शास्त्रों की माने, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो मनुष्य की हथेली में खुजली का होना अपने आप में कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए है, जो समय-समय पर व्यक्ति को होने वाली भविष्य की शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराता रहता है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की दी गई सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।